गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स यानी जीएसटी एक जुलाई से लागू हो जाएगा, जिसके बाद आटा, दूध, सब्जियां और फल जैसे खाने पीने की जरूरी चीजें पाँच फीसदी सस्ती हो जाएंगी। सरकार ने अनाजों, दालों, आटा, मैदा और बेसन को जीएसटी के दायरे से दूर रखा है। नई कर व्यवस्था में दूध, सब्जियां, फल, पके चावल, नमक, पशु चारा, जलावन, कच्चे रेशम, ऊन, हाथ से चालित औजार, इन सभी चीजों पर भी शून्य दर लगेगा। वित्त मंत्रालय ने कहा है कि इन चीजों पर जीएसटी कर नहीं लगने की वजह से उनमें से ज्यादातर चीजों की अपने वर्तमान दामों की तुलना में करीब चार पाँच फीसदी सस्ती हो जाने की संभावना है। वहीं ब्रांडेड खाद्यान्न एवं पंजीकृत ट्रेडमार्क वाले आटे पर जीएसटी के तहत पाँच फीसदी कर लगेगा।